नमस्कार, आप सभी का DIGIT CLASSES में स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करूंगा एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर फोर। इस लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करना है Vajra gunan vidhi से। कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले मैं लीनियर इक्वेशन का जनरल फॉर्म लिख लेता हूं। A one x plus b one y plus c one बराबर zero, a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। अब हम लोग इस लीनियर इक्वेशन से दिए गए लीनियर इक्वेशन का तुलना करेंगे और देखेंगे कि a one, b one, c one, a two, b two, c two के जगह पर यहाँ कौन सा कांस्टेंट लिखा हुआ है। ए वन बराबर क्या होगा? यहाँ देखिए x के साथ ए वन है और यहाँ x के साथ कुछ भी नहीं है, इसका मतलब है वन मल्टीप्लाई के रूप में है। बी वन के जगह पर यहाँ क्या होगा? माइनस थ्री, सी वन बराबर minus seven, a two is equal to three, b two is equal to minus three, c two is equal to minus fifteen. इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ए वन बटा ए टू का वैल्यू निकालेंगे। ए वन का वैल्यू क्या है? वन, और ए टू का वैल्यू थ्री, इसे पुट कर देना है। इसके बाद क्या करना है, बी वन बटा बी टू का वैल्यू निकाला जाता है। बी वन का वैल्यू है माइनस थ्री और बी टू का वैल्यू है माइनस थ्री, दोनों कट जाते हैं और वैल्यू आता है वन। हम लोग यहाँ क्या देख रहे हैं, ए वन बटा ए टू का वैल्यू आ रहा है वन बटा थ्री, बी वन बटा बी टू का वैल्यू आ रहा है वन। इसका मतलब ये हुआ कि यह दोनों अनुपात, दोनों रेशियो बराबर नहीं है। अतः ए वन बटा a two is not equal to b one बटा बी टू। जब ऐसा कंडीशन आता है, इसका मतलब है कि इस दिए गए रैखिक समीकरण युग्म के एक अद्वितीय हल होंगे। अतः दिए गए रैखिक समीकरण युग्म के एक अद्वितीय हल होगा। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस समीकरण का हल निकालेंगे। हल निकालने के लिए आपको इस फॉर्मूला का उपयोग करना है, जिसे याद करना थोड़ा स्टूडेंट के लिए मुश्किल है, लेकिन आप बहुत आसानी से लिख सकते हो। कैसे समझें, यह एक सर्कल है, आप लिख लें ए बी सी। ए से बी की ओर आप एरो का मार्क लगा दें। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर x के नीचे सबसे पहले आपको लिखना है बी सी, ठीक है। बी सी के बाद क्या होगा, सी ए, जो कि आपको y के नीचे लिखना है सी ए, और सी ए के बाद ए बी, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, बी सी में से बी सी को माइनस कर दें, सी ए में से सी ए को माइनस कर दें, और ए बी में से ए बी को माइनस कर दें, ठीक है। इतना जब लिख लेंगे तो यहाँ लिखेंगे आप वन टू टू वन, इसका उल्टा one two two one, one two two one. इस प्रकार यह फॉर्मूला पूरा हो गया। हम लोग बहुत आसानी से फॉर्मूला को लिख लिए। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू पुटअप करना है। इम्प्लाइज x बटा बी वन, बी वन का वैल्यू क्या है माइनस थ्री गुना सी टू, सी टू का वैल्यू क्या है minus fifteen minus B two, B two का वैल्यू क्या है minus three, C one, C one का वैल्यू क्या है माइनस सेवन इक्वल y बटा सी वन, सी वन का वैल्यू है माइनस सेवन। इसके बाद है ए टू, ए टू का वैल्यू क्या है three minus C two, C two का वैल्यू है माइनस फिफ्टीन गुना ए वन, ए वन का वैल्यू है वन बराबर वन बटा ए वन, ए वन का वैल्यू क्या है वन गुना बी टू, बी टू का वैल्यू क्या है minus three, A two, A two का वैल्यू है थ्री गुना बी वन, बी वन का वैल्यू है माइनस थ्री। ओके, इसके बाद इसे आप गुना कर दें, पंद्रह तिया पैंतालीस माइनस माइनस प्लस सत्तिया इक्कीस माइनस माइनस प्लस, अब इसे लिखना है आपको y बटा सत्या इक्कीस प्लस माइनस क्या होगा, माइनस, और जब हम लोग इसे गुना करेंगे तो पंद्रह कम पंद्रह और माइनस माइनस प्लस बराबर वन बटा तीन एकम तीन, लेकिन माइनस में, और यहाँ देखिए माइनस माइनस प्लस तीन तिया नौ। एक्स बटा फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी वन माइनस करना है, कितना आएगा, फाइव में से वन माइनस करेंगे तो फोर, और फोर में से टू माइनस करेंगे तो टू, ट्वेंटी फोर। इसके बाद प्लस माइनस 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 करना है, सिक्स और पंद्रह से बड़ा है इक्कीस, इसका चिन्ह क्या है, माइनस। यहाँ पर क्या होगा, प्लस माइनस माइनस, नाइन में से थ्री माइनस करेंगे तो आएगा सिक्स, लेकिन चिन्ह रहेगा प्लस का क्योंकि तीन से नौ बड़ा है। इसके बाद इसे सॉल्व कैसे किया जाए, ठीक है, चूंकि यहाँ पर तीनों अनुपात आपस में बराबर है तो हम लोग लिख सकते हैं इम्प्लाइज x बटा ट्वेंटी फोर बराबर वन बटा सिक्स। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका तिर्यक गुना करेंगे, इम्प्लाइज सिक्स एक्स बराबर ट्वेंटी फोर, देयरफॉर एक्स बराबर ट्वेंटी फोर बटा सिक्स, सिक्स नीचे आ जाएगा, छः कम छः, छः चौके चौबीस। इस प्रकार x का वैल्यू कितना आ गया, फोर। तथा अब हमें y का वैल्यू निकालना है, तो y का वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, लिखेंगे y बटा माइनस सिक्स बराबर वन बटा सिक्स। अब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन करेंगे, y को सिक्स से तो सिक्स वाई बराबर माइनस सिक्स को वन से तो माइनस सिक्स, देयरफॉर y बराबर माइनस सिक्स बटा सिक्स, छः कम छः, छः कम छः बराबर माइनस वन। इस प्रकार x बराबर फोर और y बराबर माइनस वन आंसर आ गया। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को यह मैथ सॉल्व करने का तरीका बहुत पसंद आया होगा। आप सभी स्टूडेंट्स एवं दोस्तों को वीडियो देखने के लिए मैनी मैनी thanks. जय हिंद, जय झारखंड।